नमस्कार दोस्तों, cheque dishonour के संबंध में सेक्शन 138 के जो प्रोविज़न हैं वो आजकल सबसे ज़्यादा काम में आते हैं, क्योंकि cheque dishonour के काफ़ी सारे केसेस हमारी कोर्ट्स में पेंडिंग हैं। अप्रैल 2022 तक के जो डेटा आए थे उसके अनुसार कुल पेंडिंग केसेस में से करीब साढ़े तैंतीस लाख केसेस केवल cheque dishonour के हैं। इसलिए cheque dishonour के केसेस के लिए सुप्रीम कोर्ट ने टाइम टू टाइम काफ़ी चीज़ों को क्लेरिफाई भी किया है और cheque dishonour के केसेस को जल्दी डिसाइड करने के लिए गाइडलाइंस भी जारी की हैं। हमारे चैनल पर भी cheque dishonour के बारे में काफ़ी सारे वीडियोज अपलोड किए हुए हैं, जिनमें इस सब्जेक्ट पर आने वाले नए जजमेंट्स को भी समझाया गया है। आज हम जो बात करने वाले हैं वो भी cheque dishonour के केसेस के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये बेसिक चीज़ है कि जब कोई हमें पेमेंट के लिए चेक देता है और उसके खाते में रुपए नहीं होने के कारण से उसका cheque dishonour हो जाता है, तो हम cheque dishonour के 30 दिन के भीतर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट की सेक्शन 138 के अंतर्गत 15 दिन का नोटिस देते हैं और नोटिस की अवधि में भी पेमेंट नहीं किया जाता तो हम नोटिस की अवधि खत्म होने के 30 दिन के भीतर कोर्ट में क्रिमिनल कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं। अपने रुपए वसूल करने के लिए 138 की प्रोसेस इजी भी है, क्योंकि इसमें जो प्रिजम्पशन है वो चेक के होल्डर के फेवर में किया जाता है और ज़्यादा चांसेस यही होते हैं कि जिसके नाम से चेक जारी किया गया है उसी के फेवर में जजमेंट भी कोर्ट देता है। लेकिन काफ़ी लोग ज़्यादा दिमाग लगाते हैं और चेक इश्यू करने के बाद बैंक में stop payment करवा देते हैं, अपना account close करवा लेते हैं या फिर चेक इश्यू करते टाइम ही अपने साइन पूरे नहीं करते, तो उस परिस्थिति में क्या होगा? दोस्तों, ये सवाल इसलिए उठता है क्योंकि cheque dishonour के बारे में जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट की सेक्शन 138 में प्रोविजन किया गया है वो ये है कि अगर किसी व्यक्ति के द्वारा जारी किया गया चेक उसके खाते में पर्याप्त बैलेंस नहीं होने के कारण से या एक्सीड अरेंजमेंट्स के कारण से dishonour होता है तो चेक जारी करने वाली पार्टी को नोटिस दिया जाएगा और नोटिस दिया जाने के 15 दिन में भी वो पार्टी पेमेंट नहीं करती तो नोटिस की 15 दिन की अवधि खत्म होने के 30 दिन के भीतर कोर्ट में कंप्लेंट पेश की जाएगी। अब जो सेक्शन 138 की लैंग्वेज है वो account close होने, साइन डिफरेंट होने या चेक का stop payment करवाने के कारण से dishonour होने वाले चेक्स के लिए कोई प्रोविजन नहीं करती है। दोस्तों, इस पर सुप्रीम कोर्ट ने अलग-अलग टाइम पर अलग-अलग जजमेंट में इन चीज़ों को क्लेरिफाई किया है, लेकिन अभी मार्च 2022 में जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट का एक डिसीजन आया है मोहम्मद शफ़ी वाणी वर्सेस नूर मोहम्मद खान के मैटर में, जिसमें जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट ने हर रीजन पर सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट्स बताए हैं। तो ये जजमेंट cheque dishonour के बारे में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जजमेंट हो जाता है।
जहाँ पर चेक इश्यू करने वाली पार्टी अपना खाता बंद करवा लेती है और इस कारण से cheque dishonour हुआ है, तो इसके लिए सुप्रीम कोर्ट के द्वारा N E P C Micon limited versus Magma leasing limited का जिक्र करते हुए कहा गया कि जब किसी ऐसे पेनल प्रोविजन का इंटरप्रिटेशन किया जा रहा हो जिसका नेचर एक पार्टी को रेमेडी देने का भी है, तो ऐसे प्रोविजन को स्ट्रिक्टली नहीं पढ़ा जा सकता, क्योंकि अगर ऐसा किया गया तो उस प्रोविजन में कानून का कोई अर्थ ही नहीं रह जाएगा। ऐसे किसी भी पेनल प्रोविजन का अर्थ इस तरह से लगाना चाहिए कि जो कानून बनाया गया है उसके उद्देश्यों को प्राप्त किया जा सके। इसलिए जहां कोई चेक खाता बंद करवा देने के कारण से dishonour होता है तो उसे सेक्शन 138 के प्रोविजंस के अंतर्गत ही माना जाएगा। इसके बाद जो लोग चेक जारी करके उसका पेमेंट स्टॉप करवा देते हैं, उस परिस्थिति पर भी जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट के एक जजमेंट का रेफरेंस दिया जो Modi cements limited versus Kuchil Kumar Nandi के मैटर में दिया गया था। उस जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि अगर stop payment वाले मैटर्स को 138 के प्रोविजन से अलग किया जाता है तो लोगों की ये प्रैक्टिस बन जाएगी कि वो चेक इश्यू करेंगे और अपने बैंक से उसका पेमेंट रुकवा देंगे और उनको कोई डर भी नहीं रहेगा। और अगर ऐसा होता है तो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट की सेक्शन 138 केवल डेड लेटर बनकर रह जाएगी। सेक्शन 138 का उद्देश्य बेईमानी से चेक जारी करने वालों के खिलाफ कानून बनाना है, लेकिन अगर कोई चेक जारी करके उसका भुगतान अपने बैंक को बोल के रुकवा देता है तो ये भी बेईमानी से चेक जारी करना ही है। इसलिए stop payment के केसेस में भी सेक्शन 138 की कंप्लेंट नोटिस इश्यू करने के बाद पेश की जा सकती है। इसके बाद सबसे विवादित कारण आता है signature mismatch या सिग्नेचर इनकम्प्लीट का। इस इश्यू पर 2002 में सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया था विनोद तन्ना वर्सेस जहीर सिद्दीकी के मैटर में, और सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया था कि इनकम्प्लीट सिग्नेचर के कारण से जो cheque dishonour हुए हैं उनके लिए नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट की सेक्शन 138 लागू नहीं होगी। लेकिन सिमिलर इश्यू पर 2012 में सुप्रीम कोर्ट ने Lakshmi versus state of Gujarat के मैटर में विनोद तन्ना वाले केस में दिए गए जजमेंट को फॉलो नहीं किया और सिग्नेचर इनकम्प्लीट के मैटर्स में भी सेक्शन 138 का लागू होना माना। तो signature mismatch या सिग्नेचर इनकम्प्लीट के मैटर्स में लेटेस्ट व्यू यही है कि जहां ऐसे कारणों से cheque dishonour हुआ है तो भी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट की सेक्शन 138 के अंतर्गत कंप्लेंट फाइल की जा सकती है। तो दोस्तों, अलग-अलग डिसीजन से ये बात कॉमनली निकल कर आती है कि नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट की सेक्शन 138 का पर्पज चेक के होल्डर को बेईमानी से जारी करने वाले ड्रावर के खिलाफ रिलीफ देना है।
इसलिए cheque dishonour के ज़्यादातर कारणों को सेक्शन 138 के अंतर्गत माना गया है। तो जब आपको दिया गया कोई चेक इनसफिशियंट फंड के कारण से dishonour ना होकर account closed, stop payment या फिर सिग्नेचर डिफरेंट होने के कारण से dishonour होता है तो भी आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बल्कि आप वो चेक जारी करने वाले के खिलाफ 138 का नोटिस जारी करके कंप्लेंट फाइल कर सकते हो। अगर आपके दिमाग में ये सवाल है कि नोटिस कैसे ड्राफ्ट करना है तो इसके लिए आप हमारे ऑफिशियल नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा भी कोई भी लीगल सवाल आपके मन में अपने मैटर को लेकर है तो आप स्क्रीन पर दिखाई दे रहे नंबरों पर कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारी टीम की कोशिश रहती है कि आपके लीगल इश्यूज पर हम पूरी तरह से आपको असिस्ट कर सकें। हमारे ऑफिशियल नंबर पर कांटेक्ट करके आप अपने मैटर पर हमारे एक्सपर्ट से बात करने के लिए कॉल बुक करवा सकते हैं और लीगल ओपिनियन ले सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी हमारा WhatsApp लिंक प्रोवाइड करवाया गया है, आप सीधे उस लिंक पर क्लिक करके भी हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर वीडियो की जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इसे उन लोगों तक पहुंचाएं जिनको इसकी ज़रूरत है। रेगुलर अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर प्रेस कर दें। साथ ही हमारे Facebook और Instagram पेज पर भी हमें फॉलो कर लें ताकि हर लीगल अपडेट आपको मिलता रहे। दोनों के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। जल्दी ही मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। नमस्कार।